दोस्तों, अगर आपका फ़ोन अचानक गर्म होने लगे तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी बैटरी ख़राब हो गई या फिर फ़ोन ख़राब हो गया है। इसका मतलब दोस्तों ये है कि आपके फ़ोन के अंदर कुछ ऐसा मालवेयर आ गया है, कुछ ऐसा वायरस आ गया है जो कि दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर डाटा चोरी करने का काम कर रहा है। अगर दोस्तों आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है, आपका फ़ोन हीट हो रहा है या फिर आपका फ़ोन रुक रुक के चलने लगा है या फिर दोस्तों आपका फ़ोन हैंग होने लगा है, ऐसे में दोस्तों आप सभी को एक बार ज़रूर चेक करना चाहिए कि कहीं आपके फ़ोन को कोई हैक करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि कैसे हमें चेक करना होता है अपने फ़ोन को कि हमारे फ़ोन को कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई हैक करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है या फिर दोस्तों बैटरी वगैरह क्यों गर्म हो रही है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हमें फ़ोन सेटिंग में जाना है, तो मैं अपना फ़ोन सेटिंग यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। फ़ोन सेटिंग में दोस्तों सेटिंग को आप सभी सर्च कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप सभी नीचे सेटिंग को ढूंढ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सेटिंग ढूंढेंगे तो आपको जो सेटिंग दिखाई देगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के नाम पर दिखाई देगा। हो सकता है दोस्तों आपके फ़ोन में प्राइवेसी के नाम पर केवल सेटिंग दिखाई दे तो आपको उस पर क्लिक करना है। अगर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के नाम पर सेटिंग दिखाई दे रहा है तो उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको स्कैन डिवाइस का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको पहले क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस को स्कैन किया जाएगा, पता लगाया जाएगा कि आपके फ़ोन के अंदर कोई मालवेयर वगैरह या फिर कोई वायरस वगैरह तो नहीं है। जब यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा नो इशू फाउंड, तो इसका मतलब दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर कोई भी मालवेयर या फिर वायरस वगैरह नहीं है। अब नीचे दोस्तों आप सभी को ये देखना है कि यहाँ पर दोस्तों ग्रीन टिक लग गया है या फिर नहीं लगा है। अब यहाँ पर दोस्तों ये सारी सेटिंग यहाँ पर ठीक है, ये हमें पहले चेक करना होता है। सबसे पहले दोस्तों हर दिन आपको अपने फ़ोन के अंदर ये चीज़ ज़रूर चेक करनी होती है, क्योंकि दोस्तों आप इंटरनेट पर रहते हैं, इंटरनेट से ही मालवेयर वगैरह वायरस वगैरह अंदर आते हैं फ़ोन के, तो आपको ये चीज़ चेक कर लेना है। अगर कोई वायरस वगैरह होगा तो यहाँ से आपको पता लग जाएगा। ठीक है, यहाँ से बैक जाना है। बैक आने के बाद में दोस्तों यहाँ पर हमें दूसरे प्रोसेस से चेक करना है कि हमारे फ़ोन को कोई हैक तो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर जो दूसरा प्रोसेस है दोस्तों वो है गूगल से। गूगल से दोस्तों हम क्या करेंगे, पहले हम यहाँ सेटिंग में गूगल पर क्लिक करेंगे। गूगल पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर गूगल सर्विस लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पर दोस्तों कई सारी सेटिंग भी आ जाएंगी। यहाँ पर दोस्तों साइड में ऑल सर्विस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है कनेक्टेड ऐप, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कनेक्टेड ऐप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ ऐप भी दिखाई देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ये ऐप दोस्तों आपके जीमेल आईडी से कनेक्टेड है। अब यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं दोस्तों third party apps and service, ऊपर आप सभी पढ़ सकते हैं। गूगल खुद ही कह रहा है कि थर्ड पार्टी ऐप्स हैं ये, तो यानी कि दोस्तों ये जितने भी एप्लीकेशन है ये रिस्की एप्लीकेशन है। हमें दोस्तों इनको क्या करना है, यहाँ से हटाना है, क्योंकि दोस्तों ये हमारे जीमेल आईडी को हैक कर सकते हैं। आपको पता ही होगा एक बार जीमेल आईडी हैक होने के बाद में पूरा phone hack हो जाता है। ऐसे में दोस्तों आप सभी को करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों आप सभी को चेक करना है। चेक करने के बाद में दोस्तों इनको यहाँ से डिलीट भी करना है। डिलीट करने के लिए दोस्तों जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर पिक्सल्स लिखा हुआ, मैं पिक्सल पर क्लिक करता हूँ यहाँ तीर वाले आइकॉन पर। यहाँ पर जैसे मैंने तीर वाले आइकॉन पर क्लिक किया तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर सी डिटेल का ऑप्शन आ रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर stop using sign in with Google, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको कंफर्म कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो यहाँ से दोस्तों ये एप्लीकेशन हट जाएगा। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ से वो एप्लीकेशन चला गया है। इसी तरीके से दोस्तों आपको जितने भी एप्लीकेशन फालतू के यहाँ पर दिख रहे हैं जिसको आप नहीं जानते हैं, उसे दोस्तों आप सभी को इसी तरीके से सी डिटेल पर क्लिक करके आप सभी को यहाँ स्टॉप पर क्लिक कर देना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है, क्योंकि दोस्तों आपने इनको एक्सेस दे रखा है अपने जीमेल आईडी का। आपने जीमेल आईडी का एक्सेस दे रखा है तो आपके जीमेल आईडी को ये यूज भी कर सकते हैं, हैक भी कर सकते हैं, पासवर्ड भी देख सकते हैं, सब कुछ दोस्तों देख सकते हैं। हो सकता है कि आपका जीमेल आईडी बैंक अकाउंट में लिंक हो तो बैंक का भी डिटेल वो देख सकते हैं। ये सारी चीज़ यहाँ से हटाने के बाद में आपको यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद में दोस्तों हमारे पास एक तरीका और है, उससे भी दोस्तों अपने फ़ोन को चेक करना है कि हमारे फ़ोन को कोई हैक करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। तो चलिए उस तरीके के बारे में भी आपको बताते हैं कैसे आपको चेक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने गूगल प्ले स्टोर में जाना है या फिर दोस्तों आपको अपने जीमेल आईडी एप्लीकेशन में जाना है। तो यहाँ पर मैं जीमेल में चला जाता हूँ। जीमेल में जाने के बाद में दोस्तों आपकी जीमेल आईडी के लोगो जो दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आप सभी को मैनेज योर गूगल अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों ऊपर आपको इस तरह से स्लाइड करना है। यहाँ पर दोस्तों सिक्योरिटी का जो ऑप्शन दिखाई देगा इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों नीचे आप सभी को देखना है एक सेटिंग दिखाई देगा जिसका नाम है मैनेज ऑल डिवाइस। आपको मैनेज ऑल डिवाइस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप मैनेज ऑल डिवाइस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जीमेल आईडी जितने भी फ़ोन में लॉगिन होगी उन फ़ोनों का मॉडल आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं बारह मई को मेरी जीमेल आईडी रेडमी नाइन में लॉगिन किया गया है। यहाँ पर दोस्तों इसी तरीके से आपको भी देखना है। अगर यहाँ पर दोस्तों आपके अलावा कोई दूसरा फ़ोन यहाँ पर दिखाई दे रहा है जिसका मॉडल नंबर आप नहीं जानते हैं या फिर आपका फ़ोन ही नहीं है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, फटाफट दोस्तों उसको जल्दी से जल्दी यहाँ से लॉग आउट कर देना है। क्योंकि दोस्तों वो हो सकता है कि कोई फ्रॉड बंदा हो या फिर दोस्तों हो सकता है कि जिससे आप फ़ोन लिए हो उसी का जीमेल आईडी यहाँ पर लॉगिन हो। तो दोस्तों बहुत कुछ हो सकता है। दोस्तों हो सकता है कि आपकी जीमेल आईडी को हैक कर लिया गया हो। तो दोस्तों आप सभी को करना है कि आप फटाफट यहाँ से दोस्तों इसको जो है फटाफट जो फालतू का नाम दिखाई दे रहा है यहाँ पर मोबाइल का, उसे दोस्तों आप सभी को यहाँ से हटा देना है, यानी कि लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर तीर वाले आइकॉन पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आप सभी को फर्स्ट नंबर पर साइन आउट का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। तो आपको क्या करना है, साइन आउट पर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आप सभी को फिर से साइन आउट पर क्लिक कर देना है। जैसे साइन आउट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को ओके कर देना है और यहाँ से दोस्तों आप सभी का साइन आउट हो जाएगा। अगर आपका फ़ोन कभी गर्म हो या फिर स्क्रीन टच ऑटोमेटिक काम करने लगे या फिर फ़ोन में कुछ ऐसी हरकतें होने लगे तो इसी तरीके से आपको अपने फ़ोन को चेक कर लेना है। चेक करने के बाद में आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि भाई क्या हुआ है फ़ोन के अंदर।